इस शोग की और जैसे को मैंने पताया सबसे बड़ा आज तक का सबसे बड़ा इवेंट 2023 का हमारा World of Concrete का है जो इस समय आज शुरू हुआ है जिसके अंदर हमारे पास 200 से ज्यादा ब्रैंड्स इंटरनेशनल ब्रैंड्स और 10,000 से ज्यादा विजिटर्स आने की हमें पूरी उमीद है और में खाते जिसना से दिन शुरू हुआ है बहुत अच्छे नंबर्स के अंदर विजिटर्स आए है और इसके साथ-साथ हमारा इस साल का जो में फोकस है वो टेकनोलोजी और सस्टेनेबिलिटी पे है इन फाक्ट इंडिया ऐसा कंट्री है जिसने अलरड़ी एक टेक्सोनॉमी ऑफ ग्रीन स्टील शुरू कर चुके है क्योंकि अगर भारत को दो हजार सत्तर तक नेट जीरो पहुँचना है तो इस सेक्टर का बहुत बड़ा कॉंट्रिबुशन बहुत बड़ा योगदान होने जाए और जैसे मैंने अपनी स्टीच के अंदर भी बोला है कि हम लोग बहुत इनोवेटिव कुछ ने हमने आइडियाज लेके आये हैं पर जैसे मैंने पहले भी बोगताया कि जब तक हमारा जो इंजन है इंस्पिरेशन का उसमें ने आइडियाज नहीं आएंगे हम लोग आगे पढ़ नहीं पाएंगे और पहला आइडिया हमने निकाला है कि हम लोग एक क्लोज जोड सीयो कॉंक्लेव कर रहे हैं जो कि आज धाई से साड़े चार बज़े है और उसकी जो टेकवेज हैं उसकी जो डेलिबरेशन हैं उनको हम लोग एक वाइड पेपर के रूप में कैप्चर करके गवर्मेंट क पेश करेंगे कि भारत के टॉप CEO's का इस सेक्टर के बारे में ये विचार है और कल हमारा CTO कॉंक्लेव है जिसमें टेक्नोजिस को ऊपर रहेगा तो एक इवेंट का कॉंप्रिहेंसी वाइड पेपर बनेगा और उसके साथ इंडस्ट्री को इंश्पायर और एश्पायर कर और आज हमारे साथ जैसे बिल्डर एसोसेशन आफ इंडिया हमारे साथ जुड़े हुए हैं आज दोपहर एक बज़े से इनके अलग-लग मीटिंग्स हैं वेस्टन रीजन की मारश्टा रीजन की और उसके बाद कॉस्टल रोट के ओपर इनका प्रजेक्ट है जिसके ओपर यह प्रेजनेशन करने जा रहे हैं तो बहुत बड़ी बिल्डर एसोश्यम इंडिया की मीट होने जा रही है हमारे ही शो के अंदर और आज एक गुजरास्ते भी डेलिगेशन आया है हमारे पास तो एक दिखाता है कि कितना इंट्रस्ट और कितना इंकलिनेशन है इस पॉल्डर था उसका आने पर जिखर किया और रेलाइंस जैसे बड़े कार्पर सेक्टर भी पाटिसिपेट किया है तो इस तरह से वो इस प्रोग्रस्टी को ले रहे हैं नई टेक्नोजी को अपना रहे हैं और उनसे क्या लाब अपने जैस को हो रहा है जिए टेक्नोजी का रहे हैं तो मेरे खाल से हम और आपको जो बॉटम आफ पिरमिड है सब को हो रहा है किसी पिछ तरह की टेक्नोजी हो बजाद एक रिलाइंस की बास है कि रिलाइंस तो एक ऐसा नाम है भारत के अक्षेतर के अंदर कि जिस फिल्ल में अगर एंटर करता है तो दन ही मेक्स बि जो concrete की curing में help करते हैं उसको faster curing करने के अंदर ताकि speed बड़े project की they are getting into the technological space चाहे वो artificial intelligence है, machine learnings है, data analytics है और 3D printing है जो मैंने बात की 3D printing आप देखेंगे हमारे show में भी है तो एक बहुत ही अदबत जिसे बहुते हैं कि एक बहुत ही unique किसम का experience है कि क्या ये technology sector के लिए क्या कर सकती है और एक मैंने concrete scanning की बात की है ये सब चीज़े हैं जो आपको floor पर दिखेंगी तो मेरे खिया से ये बहुत बड़ा message है ये भारत के लिए और पूरे विश्व के लिए कि भारत इस समय उस stage पहुंच गया है जहां पे इसको आगे accelerate होने के बात के लिए यहां पर एक कुछ ना कुछ टेक अवे है जैसे मैंने WOC I connect.online की बात की digital marketplace को हमने unveil किया है लाँच किया है और मेरे खियास से फर्मी तक हमारे portal ready हो जाएगा और फिर तो physical community and digital community यह बहुत अच्छा प्लॉस्पर करेगी और हमारा प्रयास यही है कि इस sector के लोग इस sector के stakeholders technology को embrace करें जितना जल्दी करेंगे जितना ब तो बहुत ही अच्छा यह इनिशेटिव दिनों में लिए इन फॉर्मा मार्केश में और स्पेशली यह अगे अपने से बहुत आपने से बहुत आपने से बहुत आपने सब्सक्राइब करना है और इसके उपर अपने को complete road करना है और एक्जिस्टिंग तार रोड के उपर डाल के यह concrete का हो जाएगा 72 hours जो time और यह सारे issues ते तो सारे इस टेक्नोलोजी मों सॉल्व हो रहे है transparent concrete, 3-day printing, cell filling concrete इस सब की awareness यहां पर बहुत अच्छी आ रहे है तो इसको लगता है इसको बहुत फायदा होगा